Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra अब एक सौ सत्रह दिन पूरे कर चुकी है। इस एक सौ सत्रह दिनों के दौरान अब rahul gandhi जो है वो पंजाब में पहुंच गए हैं। पंजाब में पहुंचने के बाद rahul gandhi एक नए रूप में नजर आए, वहां बिल्कुल एक नए अंदाज में दिखाई दिए। Bharat Jodo Yatra अब तक दस राज्यों से गुजर चुकी है। ये जो है बावन जिले अब तक कवर कर चुकी है और अब वो पंजाब के लुधियाना पहुंच चुकी है। आज सुबह जो है पहले जब पंजाब में Bharat Jodo Yatra पहुंची तो उसके बाद rahul gandhi ने अमृतसर के गोल्डन टेम्पल पहुंच करके और वहां पर शीश नवाया। फिर वो वहां उन्होंने एक बड़ी जनसभा को संबोधित भी किया। अपने संबोधन में rahul gandhi एक बार फिर से उन्होंने Bharat Jodo Yatra के जो उद्देश्य हैं उसको गिनवाया। उन्होंने कहा कि बीजेपी और आर एस एस के जो लोग हैं वो भारत को बांटने का काम कर रहे हैं, जाति को जाति से, धर्म के लोगों को धर्म के लोगों से ही लड़वा रहे हैं, माहौल बिगाड़ने का काम कर रहे हैं। वहीं इसी उद्देश्य के चलते Bharat Jodo Yatra की शुरुआत हुई थी, जिससे मोहब्बत का रास्ता दिखाया जा सके, एकता का रास्ता दिखाया जा सके और भाईचारे का रास्ता दिखाया जा सके। साथ ही साथ rahul gandhi ने Bharat Jodo Yatra को मिल रही रिस्पांस को लेकर के भी बातचीत की। उन्होंने कहा कि प्रेस के लोग पहले ये सवाल उठा रहे थे कि जो Bharat Jodo Yatra है जब वो दक्षिण से आगे बढ़ेगी तो वहाँ उसे जो बीजेपी शासित राज्य है उसमें रिस्पांस नहीं मिलेगा। तो rahul gandhi ने इसके लिए कहा कि जब Bharat Jodo Yatra केरल और तमिलनाडु से होते हुए कर्नाटक पहुंची तो उसे केरल और तमिलनाडु से भी ज़्यादा रिस्पांस मिला, ज़्यादा जनसमर्थन मिला। फिर उन्होंने कहा कि बीजेपी के लोगों द्वारा ये सवाल उठाया गया कि कर्नाटक में भले ही उन्हें समर्थन मिल गया पर महाराष्ट्र में नहीं मिलेगा, महाराष्ट्र में जो है वो कर्नाटक से भी अच्छा समर्थन मिला। फिर उन्होंने ऐसा ही सवाल हिंदी बेल्ट को लेकर के उठाया, जहां पहुंचने के बाद मध्य प्रदेश में महाराष्ट्र से भी ज़्यादा जनसमर्थन वहां पर उन Bharat Jodo Yatra को मिला, जिसको लेकर के फिर से हर बार भाजपा ऐसे ही सवाल उठा रही है और उसी के क्रम में हरियाणा में महाराष्ट्र से भी ज़्यादा समर्थन मिला और जैसा कि अब है पंजाब में हरियाणा से भी ज़्यादा और बेहतर समर्थन मिलने के आसार हैं। rahul gandhi ने Bharat Jodo Yatra के उद्देश्यों को क्लियर करते हुए ये बात भी कही कि ये जो यात्रा है वो बोलने की यात्रा नहीं है, इसलिए हम कम बोलते हैं। ये यात्रा जो है लोगों को सुनने की यात्रा है, लोगों को समझने की यात्रा है, इसीलिए हम ज़्यादा समय जो है लोगों को समझने के लिए लगाते हैं और लोगों की बात सुनते हैं। किसानों का मुद्दा उन्होंने एक बार फिर उठाया, किसानों की बात उन्होंने फिर से की। उन्होंने कहा कि किसान हर बार जो है वो हमसे ज़्यादा चलता है, वो अलग बात है कि वो कन्याकुमारी से कश्मीर तक नहीं चलता, बल्कि वो अपने खेतों में ही चलता है, कभी हल चलाते हुए, कभी तमाम मेहनत करते हुए। तो आप सुनते चलिए rahul gandhi का आज का ये संबोधन।
भाइयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सबका इस पवित्र भूमि में बहुत बहुत स्वागत। आपने सुबह सुबह यहाँ आकर अपना समर्थन देकर हमारी मदद की, इसके लिए मैं आपको सबको धन्यवाद करना चाहता हूँ। कुछ महीने पहले हमने ये यात्रा कन्याकुमारी में शुरू की और अब तकरीबन तीन हज़ार किलोमीटर ये यात्रा चल रही है। कश्मीर तक जाएगी, श्रीनगर में ये यात्रा खत्म होगी। देश में नफरत, हिंसा का का माहौल फैलाया गया है। बीजेपी के लोग, आर एस एस के लोग देश को बांटने में लगे हैं, एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाने में लगे हैं, एक जात को दूसरी जात से, भाषा को दूसरी भाषा से लड़ाने की कोशिश कर रहे हैं और उन्होंने देश का माहौल बिगाड़ दिया है। तो हमने सोचा था कि देश को एक दूसरा रास्ता भी दिखाना चाहिए, मोहब्बत का, एकता का, भाईचारे का, और इसीलिए हमने ये यात्रा शुरू की। जब यात्रा शुरू की थी केरल में, तमिलनाडु में शुरू की, हमारे जो प्रेस के मित्र हैं, मित्र कह देता हूं मगर हमारी बात तो रखते नहीं है कभी, प्रधानमंत्री का चेहरा दिखाते हैं चौबीस घंटे, बेरोजगारी की बात नहीं रखते, महंगाई की बात नहीं उठाते। तो इन्होंने कहा कि देखिए ये यात्रा जो है ये तमिलनाडु में, केरला में सफल हो जाएगी, मगर जब ये कर्नाटक पहुंचेगी तो ये फेल होगी। बीजेपी की सरकार है, वहां पर रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। कर्नाटक में गए, केरल से तमिलनाडु से बेहतर रिस्पॉन्स। फिर उन्होंने कहा, बीजेपी के लोगों ने भी कहा, हाँ ठीक है कर्नाटक तो साउथ इंडिया है, महाराष्ट्र में रिस्पॉन्स नहीं। महाराष्ट्र में आए और जबरदस्त रिस्पॉन्स। फिर कहा ठीक है महाराष्ट्र में हो गया, हिंदी बेल्ट में तो नहीं होगा। मध्य प्रदेश में महाराष्ट्र से भी बेहतर रिस्पॉन्स। फिर कहा ठीक है हिंदी बेल्ट में रिस्पॉन्स हो गया, आगे नहीं होगा, हरियाणा में नहीं होगा, हरियाणा में उससे बेहतर। और अभी हुड्डा जी ने कहा कि पंजाब में हरियाणा से भी बेहतर रिस्पांस होने वाला है। और इसका कारण है कारण है कि ये जो बीजेपी के लोग नफरत फैला रहे हैं, डर फैला रहे हैं, हिंसा फैला रहे हैं, ये इस देश का तरीका नहीं है, इस देश का इतिहास नहीं है, इस देश की हिस्ट्री नहीं है। ये देश भाईचारे का देश है, एकता का देश है, इज्जत का देश है, रिस्पेक्ट का देश है। और इसीलिए ये यात्रा सफल हो रही है। लोगों ने कहा कि देखिए कांग्रेस पार्टी के नेता तीन हजार किलोमीटर चल रहे हैं, और जहां भी मैं जाता हूं मैं कहता हूं कि ये कोई बड़ी बात नहीं है। पंजाब का हर एक किसान, हर एक किसान हमसे ज्यादा चलता है। ठीक है, वो कन्याकुमारी से कश्मीर तक नहीं चलता है, मगर वो अपने खेत में रोज चलता है, मंडी तक पैदल जाता है, खाद खरीदने पैदल जाता है, बीज खरीदने पैदल जाता है। तो हमने कोई बड़ा काम नहीं किया है। ये पूरा हिंदुस्तान ये काम करता है, इन सड़कों पे चढ़ता है। सीखने को बहुत मिला, किसानों से बात हुई, छोटे दुकानदारों से बात हुई, मजदूरों से बात हुई, बेरोजगार युवाओं से बात हुई, माताएं बहनों से बात हुई, और जो आपका ज्ञान है उससे बहुत समझने को मिला। इसके लिए मैं सबको धन्यवाद करना चाहता हूं। और ये जो हमारी यात्रा है, इसमें हम लंबे भाषण नहीं देते हैं। ये बोलने की यात्रा नहीं है, ये सुनने की यात्रा है। सुबह हम छह बजे उठते हैं, पैदल चलते हैं तकरीबन पच्चीस किलोमीटर। यहाँ पे शायद सात बजे यात्रा शुरू होगी और हम छह सात घंटे आपकी बात सुनते हैं, और फिर चलने के बाद दस पंद्रह मिनट हम अपनी बात रखते हैं। तो इस यात्रा का स्पिरिट सुनने का है, बोलने का नहीं है। और हमें लगा कि हिंदुस्तान में जो सबसे बड़े मुद्दे हैं, नफरत, हिंसा, बेरोजगारी, महंगाई, इन चीजों को ये यात्रा उठाए और इनके खिलाफ ये यात्रा लड़ाई लड़े। आपने अपनी शक्ति दी, आपसे अब अगले दस दिन हम बातचीत करेंगे, मिलेंगे, गले लगेंगे। आप सुबह सुबह आए, इसके लिए दिल से फिर से धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।